नमस्कार दोस्तों, हम सभी कभी ना कभी अपनी जीवन में ऐसी ख़णों से गुसरे हैं, जब हमें लगा कि ब्रहमाण हमें कुछ संकेत दी रहा है, शायद ये एक संयोग था जिसे हमने दीखा, या कोई अंतर ग्यान जिसे हमने महसूस किया, ब्रहमाण के संकेतों को समझने और उन पर ध्यान दीनी का महत बहुत बुराना है, और ये हर संस्कृती में किसी ना किसी रूप में मौजूद है, ब्रहमाण को सुनना एक ऐसी करा है, जिसे हमारे पूरवचों ने सधियों पहले ही समझ लिया था, वे इन संकेतों को अपने देनेक जीवन का हिस्सा मानती थे और अपने नेड़ने इसे आधार पढ़ लेते थे, भारतिया पौराने कथाओं में भी अनेक उधारन मिलते हैं, जहां देवताओं और महान युद्धाओं ने ब्रहमाण के संकेतों का बालन कर अपने जीवन के दिशा दैगी, महा भारत में अर्चुन के कहानी को ही ले, जब अर्चुन युद्ध के मैदान में भ्रमित थे, तब भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें गीता का ग्यान दिया, ये ग्यान अर्चुन के लिए प्रहमाण का संदेश था, जिसने उनके दिशा और उद्देश को स्पष्ट किया, इस ब्रहमाण को सुनना सिर्फ पौराणी कहानियों तक सीमित नहीं है, आज के दोर में भी कई लोग इस पर विश्वास करते हैं और इसके माध्यम से अपने समस्याओं का समाधान ढूटते हैं, चाहे वो किसी नए अफसर को स्वीकार करना हो, या किसी चुनावती का सामना कर ब्रहमाण के संकेत हम इस सही दिशा दिखा सकते हैं, इस वीडियो में हम ब्रहमाण को सुनने के महत्व को विस्तार से समझेंगे, हम जाने के कि ये कैसे हमारे जीवन को साकारात्मक रूप से प्रभावित करता है और इसके क्या फाइदे और क्या नुकसान है, साथ ही हम य ब्रहमाण के संकेतों को पहएद जान सकते हैं और उन्हें अपने हित्व में उपयोग कर सकते हैं, तो आईए इस रोचक यादरा की शुरुआत करते हैं जानते हैं कि क्यों हमें हमेशा ब्रहमाण को सुनना चाहिए तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या हमें ब्रहमाण को सुनना चाहिए या नहीं हम जानेंगे कि कैसे ये हमारे जीवन को सकारात्मक रूप से प्रभावित करता है और उसके क्या फायदे हैं क्या इ प्रहमाड क्या है? प्रहमाड का सीधा सा मतलब है वो सब कुछ जो हमारे चारो ओर है. सितारे, क्रह, गालक्सी और वो सारी जगहा जहां ये सब मौचूद हैं. ये बहुत विशाल और रहस्यमई है. बैज्यानिकों के अनुसार प्रहमाड की शुरुवात बिग बैंक नामक एक बड़े विस्भोट से हुई थी, जिससे सभी बदार्थ और उर्चा उत्पन्न हुए. ब्रहमाड बोलता कैसे है? ब्रहमाड के बोलने का मतलब ये नहीं है कि वो वास्तव में हमसे बात करता है, बलकि ये संकेत और घटनाएं हमें रास्ता दिखा दिखा दी हैं. प्रहमाड के लिए महाभारत में, जब अर्चुन युद्ध के मैदान में संदेह में थे, तो भगवान कृष्ण ने उन्हें गीता का उपदेश दिया. ये उपदेश एक प्रकार से ब्रहमाड का संदेश था, जिसने अर्चुन को सही दिखाने में मदद की. खंड दो, प्रहमाड के संकेत. संकेतों के प्रकार. प्रहमाड हमें कई प्रकार से संकेत भेशता है. ये संकेत हमारी रोस महरा की जिन्दगी में आते हैं और हमें सही दिखाने में मदद करते हैं. पहला संयोग याने सिंक्रनिसिटी जब किसी घटना का संयोग से होना हमें विशेश संदेश देता है जैसे किसी पुराने दोस्त से अचानक मिलना या किसी किताब का बन्ना खोलते ही हमें हमारे सवाल का जवाब मिलना दूसरा अंतर क्यान और आंतरिक भावना जब हमें किसी चीज के बारे में अचानक एक मस्पोत आंतरिक भावना होती है जिसे हम अकसर समश नहीं बाते लेकिन वो सही साबित होती है ये हमारे मन की गहराई से आने वाली आवास होती है तीसरा प्रकृति के संदेश प्रकृति हमें भी संकेत देती है मौसम में अचानक बदलाव, किसे विशेश पक्षी का दिखना या किसे विशेश भूल का खिलना ये सभी प्रकृति के संकेत हो सकते हैं अगला संकेतों को बहचानना ब्रहमार के संकेत अक्सर सुक्षम और स्पष्ट नहीं होते इसलिए हमें इन्हें पहचानने के लिए सतर्क और जाक्रुक रहना पड़ता है जैसे पहले ध्यान और मनन ध्यान और मनन करने से हमारा बंच शान्त होता है और हम प्रहमार के सुक्षम संकेतों को आसानी से पहचान पाते हैं ये हमारी आंतरिक आवास को भी सुनने में मदद करता है। दूसरा, ध्यान पुर्वक देखना और सुनना। हमें अपने चारों और की चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। कभी-कभी हमारे आसपास की छोटे-छोटे चीज़ें भी बड़े संकेत दे सकती हैं। तीसरा, समवेद नशीलिता विक्सित करना। हमें अपनी समवेद नशीलिता को विक्सित करना चाहिए ताकि हम अपने आंतरिक और बहारी दुनिया के संकेतों को पहचान सकें। खंड तीन, प्रहमार को सुनने के फायदे, व्यक्तिकत विकास। प्रहमाण के संकेतों को सुनने और समशने से हमारा व्यक्तिकत विकास होता है। जब हम प्रहमाण के संकेतों पर ध्यान देते हैं तो हमारी अंतर ग्यान और आत्मजागरूगता बढ़ती है। ये हमें अपने भीतर जाकने और अपने वास्तविक उद्देश को समशने में म मदद करता है दूसरा जीवन का उद्देश्य प्रहमार के संकेत हमें हमारे जीवन के उद्देश्य को स्पष्ट करने में मदद करते हैं इससे हम अपने जीवन में अधिक स्पष्टता और दिशा प्राप्त करते हैं अगला आध्यात्मिक जुड़ाव प्रहमार के संकेतों क पहला अध्यात्मिक शांती, ब्रहमार के संकेतों पर ध्यान देने से हमें अध्यात्मिक शांती मिलती है, ये हमें तनाव और चिंता से मुक्त करता है, दूसरा उर्चा का प्रवाह, जब हम ब्रहमार से चुड़े होते हैं, तो हमारी उर्चा का प्रवाह सकारात्मक होता है, ये हमारे मानसिक और शारिरिक स्वास्त को पिहितर बनाता है अगला नर्णय लेने में सहयता प्रहमाण के संकेत हमें नर्णय लेने में स्पष्टता और आत्म विश्वास प्रदान करते हैं ये संकेत हमें सही समय पर सही नर्णय लेने में मदद करते हैं पहला, स्पष्टता. प्रहमार के संकेत हमें जीवन के कठेन मोड़ों पर स्पष्टता प्रदान करते हैं. इससे हम अपने नर्णयों में अधिक आत्म विश्वास महसूस करते हैं. दूसरा सही दिशा जब हम प्रहमार के संकेतों को सुनते हैं तो हम सही दिशा में आगे पड़ते हैं ये हमें हमारे लक्षों को प्राप्त करने में मदद करता है इस प्रकार प्रहमार के संकेतों को सुनना हमारे जीवन में व्यक्टिक अध्विकास आध्यात्मिक चुड़ाव और निर्णे लीने में सहायता प्रदान करता है ये हमें एक संतलित और उद्देश पूर्ण जीवन जीने में मदद करता है हमेशा ब्रहमाण की सुनने के नुकसान ब्रहमाण की सुनी हर बात पर अधिक ध्यान देने की बचाए कभी कभी हमें अपने विचारों और अपनी स्थिति का भी ध्यान देना चाहिए यहां तक कि ब्रहमाण के संकेतों को पूरी तरह से मानने की जरूरत नहीं होती और हमें अपनी स्वतंतरता और विचारों पर भरोसा रखना भी आविश्यक होता है संकेतों के समश में समस्याए ब्रहमाण के संकेतों को समशना एक सबल ताकत हो सकती है लेकिन इसमें विवाद भी हो सकता है अक्सर ये संकेत हमें उसी दिशा में ले जाते हैं जहां वास्त विक्ता नहीं होती है अधारण के लिए कभी-कभी ब्रहमाण के संकेत अगला व्यक्तिकत संखर्ष ब्रहमार के संकेतों को स्वेकार करना अकसर व्यक्तिकत संखर्ष का कारण बन सकता है। अगला व्यक्तिकत स्वतंतर्थ अधिक ध्यान देने की बचाए हमें अपनी स्वतंतर्थ पर भी ध्यान देना चाहिए। ब्रहमार के संकेतों के अधिरिक्त हमें अपने अनुभव पर भी विश्वास करना चाहिए। हमारे अनुभव हमारी व्यक्तिकत और सामाजिक परिस्थितियों का प्रतिबिम्ब होते हैं और हमें उन्हें समझने और उनके आधार पर कारिवाई करने की आविशक्ता होती है। अपने अनुभव से हम सीखते हैं और अपने जीवन के दिशा में नए उत्तरों को खोचते हैं। अगला अपने विचारों का सम्मान प्रहमाण के संकेतों को समशने में शक्ती है लेकिन हमें इसे अधिक्तम ध्यान देने की बजाए अपने विचारों का सम्मान करना चाहिए हमारे विचार हमारी पहचान के रूप पे होते हैं और हमें उन पर भरूसा करना चाहिए जब भी हम अपने जीवन के महतपूर निर्णे लेते हैं निशकर्ष, अदिद के संकेतों को ध्यान में रखने की बचाए हमें अपनी स्वतंतरता, विचारों और अनुभव पर भरूसा रखना चाहिए ये हमें अपने जीवन में स्वतंतरता और सम्रथी लाने में मदद करेगा घंड चार, प्रहमाण को सुनने के तरीके ध्यान और मानसिक्ता ध्यान और मानसिक्ता प्रहमाण के संकेतों को सुनने का सबसे प्रभावी तरीका है ये हमारी आंतरिक आवास को जाकरुक करता है और हमें सुक्षब संकेतों को बहचानेने में मदद करता है पहला ध्यान यानि मेडिटेशन ध्यान करने से हमारा मन शान्त होता है और हम प्रहमाण के संकेतों को वहतर तरीके से सुन सकते हैं नियमे ध्यान हमें हमारे भीतर के शोर को कम करने में मदद करता है और हमें कहरी समझ प्रदान करता है भारतिय संस्कृती में योग और ध्यान को ब्रहमाण से जुड़ने का महत्पूर माध्य माना गया है मनन करने से हम अपने वर्तमान क्षण में पूरी तरह से उपस्थित रहते हैं ये हमें हमारे आसपास की चीजों को अधिक स्पश्टता से देखने और सुनने में मदद करता है मनन का अभ्यास करने से हम ब्रहमाण के सुक्षम संकेतों को पहचान सकते हैं अगला लेखन और आत्म प्रतिबिंब लेखन और आत्म प्रतिबिम्ब हमारे विचारों और भावनाओं को सपष्ट करने का एक महत पूंट तरीका है। ये हमें ब्रहमाण के संकेतों को समझने और उनका विशलेशन करने में मदद करता है। पहला, जर्नलिंग देन एक चर्नलिंग करने से हम अपने विचारों और अनभवों को रिकॉट कर सकते हैं। यह हमें हमारे जीवन में आने वाले संकेतों को पहचानने और समझने में मदद करता है। जब हम अपने विचारों को कागस पर उतारते हैं, तो हमें सपश्टता मिलती हैं और हम अपने अनभवों को पहतर ढंग से समझ सकते हैं। दूसरा आत्व विचलेशन यानि सर्फ रफ्लेक्शन आत्व विचलेशन करने से हम अपने निर्णयों और अनभवों का मूल्यांकन कर सकते हैं। ये हमें हमारी सफलताओं और असफलताओं से सीखने में मदद करता है और हमें भविश्य में प्रहमार के संकेतों को बहचानने में सक्षम बनाता है अगला प्रकृति के साथ चुड़ाव प्रकृति के साथ जुड़ना प्रहमार के संकेतों को सुनने का एक प्राकृतिक और प्रभावी तरीका है प्रकृति हमें शांत करती है और हमें प्रहमार की उर्चा से चोड़ती है पहला प्रकृति में समय बिताना यानि spending time in nature प्रकृति में समय बिदाने से हमारा मन शान्त होता है और हम प्रहमाड के संकेतों को स्पष्टता से सुन सकते हैं ये हमें नया दृष्टी कूण प्रतान करता है और हमारे विचारों को स्पष्ट करता है भारतिय संस्कृति में पंचकव्य और प्रकृति पूजा के माध्यम से प्रहमाण से जुड़ने की परंपरा है दूसरा प्रकृति का अवलोकन, observing nature प्रकृति का अवलोकन करने से हम उसके संकेतों को पहचान सकते हैं पक्षियों का गायन, पेड़ों की सर सराहट और मौसम में बदलाफ ये सभी प्रहमाण के संकेत हो सकते हैं जब हम प्रकृति का ध्यान पूर्वक अवलोकन करते हैं तो हमें चीवन के गहरे अर्थ समझ में आते हैं अगला सपनों और अंतर ग्यान पर ध्यान देना सपने और अंतर ग्यान हमारे अवचीतन मन के माध्यम से प्रहमाण के संकेत प्राफ्ट करने के महत्पूर्ड साधन है ये हमें हमारी अंतरिक इच्छाओं और चिंदाओं के बारे में बताते हैं जैसे पहला सपनों का विषलेशन यानी ड्रीम अनालिसिस सपनों का विशलेशन करने से हम अपने अवचेतर मन की गहराईयों में जांक सकते हैं हमारे सपने अक्सर हमें हमारे जीवन के बारे में महत्यपूर्ण संदेश देते हैं भारतिय पौराणे कथाओं में भी सपनों को महत्यपूर्ण संकेत माना गया है जैसे कि महाभारत में राजा धृत राष्ट के सपने दूसरा अंतरग्यान पर विश्वास यानि ट्रस्टिंग इंट्यूशन हमारा अंतरग्यान हमें प्रहमाड के सुक्षम संकेतों को पहचानने में मदद करता है ये एक अंतरग्यान है जो हमें सही दिशा दिखाता है जब हम अपने अंतरग्यान पर विश्वास करते हैं तो हम अपने जीवन में सही नड़ना ले सकते हैं अगला नियमित अभ्यास प्रहमार के संकेतों को सुनना एक नियमित अभ्यास है जिसे हमें अपने दैनिक जीवन में शामिर करना चाहिए ये हमें धीरे धीरे अथिक जागरुख और संबेदन शील बनाता है पहला नियमितिता बनाए रखना यानि मैंटेनिंग रगुलारिटी नियमित रूप सिध्यान, मनन और जोर्निलिंग से हम प्रहमार के संकेतों को बहतर तरीके से पहचान सकते हैं ये हमें सतर्क और जागरुख बनाता है दूसरा अनुभव साज़ा करना यानि Sharing Experiences अपने अनुभवों को दूसरों के साथ साज़ा करने से हम नए दृष्टी कोण और अंतर दृष्टी प्राफ्त कर सकते हैं ये हमें हमारे अनुभवों को बहतर ढंग से समशने और उनसे सीखने में मदद करता है इस प्रकार प्रहमाण को सुनने के लिए हमें ध्यान, लिखन, प्रकृती के साथ चुड़ाव, सपनों और अंतर ग्यान पर ध्यान देना और नियमित अभ्यास करना चाहिए ये हमें हमारे जीवन को सकरात्मत दिशा में ले जाने और हमारे उद्देश को स्पष्ट करने में मदद करता है प्रहमाण के संकेतों का साक्षातकार प्रहमाण के संकेतों का साक्षातकार करना हमारे जीवन में एक कहना परिवर्थन ला सकता है ये हमें अपने आसपास की दुनिया को नए दृष्टिकोंड से देखने और समझने में मदद करता है अनुभव का महत्व प्रहमार के संकेतों का साक्षात कार करना हमें अनुभवों की अमीरी प्रदान करता है ये हमारे जीवन में एक नया संदेश प्रदान कर सकता है जो हमें अपने उदेशियों और मार्क की दिशा में मदद करता है पहला अंतरनेहित क्यान ब्रहमार के संकेतों का साक्षात कार करने से हम अंतरनेहित क्यान प्राप्त कर सकते हैं ये हमें जीवन के प्रती अपनी समझ को बढ़ाता है और हमें सहे नर्णाय लेने में मदद करता है। दूसरा सांस्कृतिक धरोहर भारतिय संस्कृति में ब्रहमार के संकेतों को महतपुंट संदेश माना गया है। पुराणों, वेदों और धार्विक क्रंथों में इन संकेतों का विस्तारित वर्णन है जो हमें जीवन के विभिन्द पहलूं को समझने में मदद करता है। अगला, सहियोग और समर्थन ब्रहमार के संकेतों का साक्षातकार करने से हमें अपने आसपास के लोगों के साथ सहियोग और समर्थन में आसानी होती है। इससे हम एक समर्थ समाज का निर्मार कर सकते हैं जो सभी के विकास और समर्थी को समर्थन देता है। पहला, साज़ा अनभव. अपने ब्रहमांड या अनभवों को दूसरों के साथ साज़ा करना, हमें एक दूसरे के अनभवों को समझने में मदद करता है. ये हमारे बीच संबन्थों को मस्बूत और सद्भाव पूर्ण बनाता है. दूसरा, संब्रत समाज का निर्माण. ब्रहमांड के संकेतों के साक्षातकार से हमारा समाज संब्रत और सहान भूती पूर्ण होता है. इससे हमारे विफिन समुदायों में एकता और समरस्ता बढ़ती है. अगला, स्वतंतरता और स्वाध्याय. प्रहमांड के संकेतों का साक्षातकार करने से हमारे स्वतंतरता और स्वाध्याय में पृत्धी होती है. इससे हम अपने अंतर्मन की गहरायों में जा सकते हैं और अपने असाधारन पोटेंशल को पहजान सकते हैं. पहला स्वतंतर्ता का महत्व ब्रहमाण के संकेतों के माध्यम से हम अपनी स्वतंतर्ता को समझ सकते हैं और सही निर्णय ले सकते हैं ये हमें अपने जीवन के दिशा में स्वतंतर्ता प्राप्त करने में मदद करता है स्वाध्याई करने से हम अपने विचारों को समझ सकते हैं ये हमें प्रहमाण के संकेतों को कहराई से समझने में मदद करता है और हमें अपने जीवन के दिशा में स्पष्टता प्रदान करता है खंड 6. प्रहमाण के संकेतों का अपने जीवन में अंतर नहीति करण करना हमारे जीवन को स्रकारात्मक दिशा में बदल सकता है। ये हमें अपनी अंतरात्मा से जुड़ने और अपने पोटेंशिल को बहचानेने में मदद करता है। पहला स्वयम पर नियंतर्ण प्रहमाण के संकेतों का अंतर नहीति करण करना हमें अपने स्वयम पर नियंतर्ण प्राप्त करने में मदद करता है। ये हमें हमारे विचारों, भावनाओं और ग्रियाओं को समझने और नियंतरित करने में सक्षम बनाता है। पहला, आत्मसमीक्षा यानि सल्फ रेफ्लेक्शन. ब्रहमाण के संकेतों का अंतर नहीतिकरण करने से, हम अपने आत्मसमीक्षा में गहराई तक जा सकते हैं. ये हमें हमारे व्यक्तित्व के प्रती समझ बढ़ाता है और हमें अपनी कमसोरियों और गुणों को समझने में नभव कर सकते हैं. इससे हमारा स्वत्थंत्र और साकारात्मक्त जीवन बनता है. अगला, स्वास्थे और विकास. प्रहमाण के संकेतों का अंतर atenção हितिकरण हमारे शारिक । मानसिक स्वास्थ में सुधार ला सकता है और हमें व्यक्तिक त्विकास के मार्क पढ़ ले जा सकता है तिससे पहला ध्यान और संतलन यानि meditation and balance ध्यान करने से हमारा मन शांत होता है और हम अपनी शारिक और मानसिक संतलन को स्थापित कर सकते हैं इससे हमारा संचार बहतर होता है और हम जीवन के हर पहलू में समर्थ बनते हैं दूसरा स्वास्थ सुधार यानि health improvement प्रहमाण के संकेतों के साक्षातकार से हमारा शारिक और मारसिक स्वास्थ सुधरता है ये हमें ताकत और उर्चा प्रदान करता है और हमें दुख और संकटों से निपठने में मदद करता है अगला उदेश के प्राप्ती प्रहमाण के संकेतों का अंतर नहितिकरन करने से हम अपने जीवन के उदेश को स्पष्टता से देख सकते हैं और उसे प्राप्त करने के लिए कठिन प्रयास कर सकते हैं पहला संदेश और प्रिर्णा यानि Message and Inspiration प्रहमार के संकेतों का साक्षातकार हमें अपने जीवन के उद्देशे के बारे में संदेश और प्रिर्णा प्रदान करता है इससे हम अपने कारेों में नई उर्जा और द्रिष्टिकोंड लाते हैं दूसरा प्रगती और विकास यानि Progress and Development प्रहमार के संकेतों के साक्षातकार से हमें विश्वास होता है कि हमारे प्रियास में सफलता मिलेगी इससे हम अपने उद्देशी की दिशा में तेजी से अग्रिसर होते हैं और अपने जीवन को साकारात्मक दिशा में बदलते हैं इस प्रकार ब्रहमार के संकेतों का अपने जीवन में अंतर नहितिकरन करना हमें स्वयम पर नियंतरन प्राप्त करने स्वास्थ और विकास में सुधार लाने और उदेशी की प्राप्ति में मदद करता है दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपको ये तो समझ आ ही किया होगा कि ब्रह्मार की बाते सुनना अच्छे बात है पर हर परिस्थिती में नहीं कुछ परिस्थितियों में हमें खुद से भी सोचना चाहिए उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंत आया होगा ऐसे ही और रोचक और सहायता पूर्ण वीडियो देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले ताकि आपको आने वाली अपडेट मिलती रहे और अगर ये वीडियो पसंत आया हो तो लाइक करना ना भूले और इसे अपने मित्रों और परिवार वालों के साथ शेर जरूर करें धैने बाद आपका देन शुब हो